हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की इस नए वीडियो में। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को पता है कि लगभग आप लोगों के पास 10 दिन बचे हैं। आपके एग्जाम 20 तारीख के बाद कभी भी हो सकते हैं। जैसे ही सर्टेन डेट आएगी आप लोगों को सूचना मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आपके इस 10 दिन में आप अपनी तैयारी को कैसे और बूस्ट कर पाएँ, आप इसको एक कैसे एक बेहतरीन अप्रोच के साथ तैयारी कर पाएँ, उसी क्रम में मेरे प्यारे दोस्तों हमने आपको पॉलिटी के लिए एक पूरा पैकेज तैयार किया हुआ है। इसका एक पूरा रिवीजन करेंगे हम लोग। हम पहले ही बता दे रहे हैं, देखिए हम बहुत डीप में नहीं जाएँगे, उतनी ही चीज़ें पढ़ेंगे जो आपके एग्जाम में आना लगभग तय है। हमने आपको सिलेबस एलिमिनेट करके बता दिया था। आज के इस वीडियो में हम लोग पॉलिटी का एक ओवरव्यू लेंगे, मतलब पूरा रिवीजन कर लेंगे। लगभग आधी पॉलिटी आज के ही इस वीडियो में लगभग 45 से 50 मिनट का वीडियो बनेगा और उसी में आपकी सारी पॉलिटी रिवाइज हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, बुक और कॉपी और पेन हाथ में रखिए, चीज़ों को बहुत बारीकी से नोट करिएगा, पूरी शिद्दत के साथ इस क्लास को लीजिएगा। मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर पॉलिटी के 25 प्रश्न आते हैं तो अगर आप ये मेरी सिर्फ दो क्लास लेते हो ना तो 20, 20 आसानी से अटेम्प्ट करके आओगे। अगर थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हो तो 25 में 25 क्वेश्चन, ये ऐसी सब्जेक्ट है जिसमें आसानी से, मतलब आसानी से उसको पाया जा सकता है, उसको आप लोग आसानी से गेन कर सकते हैं। शुरू करते हैं बिना किसी अतिरिक्त बातचीत के। देखिए कटअप पे वीडियो, हॉस्टल अलॉटमेंट पे वीडियो, ये सारी चीज़ें बाद में आएंगी। पहले हम लोग एक सिलसिले वाल से एक सही रास्ते पर आ जाएं, तैयारी को थोड़ा बूस्ट कर लें, फिर बहुत सारी चीज़ों पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले मेरे प्यारे दोस्तों, पॉलिटी में हमने आपको बताया था कि एक चैप्टर ऐसा है भारत का संवैधानिक विकास, जिसमें से लगभग 5 से 7 प्रश्न आते हैं। देखिए भारत के संवैधानिक विकास को समझने के लिए हम लोग थोड़ा पीछे से समझेंगे और जो बिल्कुल की पॉइंट है वो की पॉइंट को ही बताएंगे। सबसे पहले आप नोट करिए भारत का संवैधानिक विकास। भारत का संवैधानिक विकास। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको यह समझना होगा कि जो भारत का संवैधानिक विकास है ये एक दो दिन में नहीं बना, इसकी बनने की जो प्रक्रिया है वो बहुत पुरानी है वास्तव में। सबसे पहले थोड़ा सा ऐतिहासिक दृष्टिकोण से इसको समझने का प्रयास करते हैं, एक्चुअल में मस-, मसला क्या था। देखिए आप लोग भी जानते होंगे कि सन 1600 ईस्वी में, सन 1600 ईस्वी में इंग्लैंड की एक महारानी थी, महारानी एलिजाबेथ प्रथम। उनके शासनकाल में एक फरमान आया कि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से एक कंपनी आती है व्यापार करने के उद्देश्य से। अब वो आप लोग अगर पढ़ेंगे हिस्ट्री में तो आप लोग पढ़ेंगे कि पहले कहाँ पे अपनी मसूलीपट्टनम में लगाती है, पहले अपना कारखाना की कहाँ पे लगाती है, फिर कैसे कैसे चीज़ें, मॉडर्न हिस्ट्री की बात है। लेकिन जब वो भारत में व्यापार करने आई तो आप लोग देखेंगे कि धीरे धीरे वो अपना अधिकार बढ़ाते जाती है। पहले व्यापार करने के उद्देश्य से आई, फिर अपना क्षेत्र बढ़ाई और फिर लास्ट में जाते जाते तक अपना पूरा अधिकार जमा लिया और इवन भारत को 200 साल तक गुलामी की जंजीरों में जकड़ा रहना पड़ा। उसी क्रम में पीछे से ही संवैधानिक विकास बनने की जो शिला है वो रख जाती है।
तो हम आपको कब बताएँगे? देखिए, आप एक बात, दो महत्वपूर्ण लड़ाइयाँ होती हैं जो भारत के संविधान के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है और आप मॉडर्न हिस्ट्री में भी पढ़ेंगे। दो महत्वपूर्ण लड़ाइयाँ, ये सबसे पहले ये प्लासी की युद्ध जो सत्रह में होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, प्लासी की युद्ध एक ऐसी निर्णायक युद्ध थी जिसमें अंग्रेजों ने अपना सिकंजा बहुत बहुत बुरी तरीके से भारत पे कसना शुरू किया। आप लोगों को पता होगा सन सत्रह ईस्वी में जब प्लासी की युद्ध होती है और सिराजुद्दौला को हराकर अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हरा दिया और उसी के जस्ट आठ साल, जस्ट सात साल के बाद सत्रह में जब बक्सर का युद्ध होता है, मीर कासिम नेतृत्व कर रहा होता है, उसको भी हरा के जब सत्रह में प्लासी युद्ध जीतते हैं और सत्रह में बक्सर का युद्ध जीतते हैं तो इनका हौसला और बढ़ जाता है। अब ये कंपनी ना रह के धीरे धीरे अपना क्षेत्र बढ़ाने लगती है। उसी क्रम में भारत के संवैधानिक विकास की जो सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है, आपको यह समझना होगा कि जो भारत का संवैधानिक विकास हो रहा है वो मूलतः दो तरीके से हो रहा है। देखिए, पहले सत्रह सौ तिहत्तर से आता है रेगुलेटिंग एक्ट और ये चलता है अठारह की क्रांति तक। जब तक अठारह की क्रांति नहीं होती है, कंपनी तरह तरह के फरमान जारी करती है और तरह तरह के कानून बनाती है। तो हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे, भारत का संवैधानिक विकास दो पार्ट में। एक कब पढ़ेंगे? कंपनी के अधीन। और सत्रह अठारह में जब जब आपकी सिपाही सिपाही विद्रोह या अठारह की क्रांति होती है, तब ये सत्ता कंपनी से हट के ब्रिटिश सत्ता ब्रिटिश सत्ता के हाथ में चली जाती है। तो दो तरह से पढ़ेंगे भारत के संवैधानिक विकास को। हमने बैकग्राउंड समझा कि सोलह सौ ईस्वी में कैसे कंपनी आई, संतावन में कैसे बक्सर प्लासी का युद्ध जीता, चौसठ में बक्सर का युद्ध जीतने के बाद कैसे ये अपना सिकंजा कसता है और सिकंजा कसने के कसने के बाद धीरे धीरे अपने क्षेत्र में विस्तार करता है। ये बात कंफर्म हो गई। अब हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे कि भारत का संवैधानिक विकास जो होता है वो दो क्षेत्र में होता है। पहले तो एक होता है कि कंपनी खुद करे, खुद अपना फरमान जारी करे और कुछ ना कुछ निर्देश देगी या कानून बनाएगी। फिर अठारह में सिपाही विद्रोह होता है और उसके बाद ब्रिटिश संसद अपने सीधे हाथों में लेती है, तो फिर वो इंग्लैंड से कानून बना के भारत में भेजती है और भारत में उसका इंप्लीमेंटेशन होता है। लेकिन उसी दौरान भारत के संविधान बनने की नींव पड़ती रहती है। नोट करिएगा, हम दो तरीके से पढ़ेंगे। सबसे पहले आप हम आपको बात करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे कि कंपनी के अधीन। कंपनी के अधीन में सबसे पहले महत्वपूर्ण चीज है सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट मेरे प्यारे दोस्तों संविधान बनने की कड़ी का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा इसलिए हो जाता है कि सत्रह सौ सत्रह सौ तिहत्तर में तीन चार बहुत महत्वपूर्ण काम हुए, जहां से ही सीधे प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। देखिए, इसमें पॉइंट वाइज नोट करिए होता क्या है। सबसे पहले तो ये होता है कि इसमें केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी जाती है। केंद्रीय प्रशासन का नींव रखने का यह मतलब मेरे प्यारे दोस्तों, इसी के तहत सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल का जो गवर्नर था, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दे दिया गया और इसी में मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी को मिला दिया गया। पहला पॉइंट नोट करेंगे आप लोग कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा और इसमें बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा।
मेरे प्यारे दोस्तों, बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा और उसके बाद से इसमें गवर्नर जनरल में दो प्रेसिडेंटी को और प्रेसिडेंसी को और ऐड कर दिया गया, मद्रास, पहली मद्रास और बॉम्बे। मतलब अब ये तीनों का जो है बॉम्बे मद्रास, ये दोनों का जो प्रतिनिधित्व करेगा, जो दोनों की देखभाल करेगा, दोनों के लिए कानून बनाएगा, ये सारा ही काम बंगाल का गवर्नर जनरल बनेगा। और इसका नाम आप लोग नोट करेंगे Lord Warren Hastings. Lord Warren Hastings आपका बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बनता है। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट की। इसमें पॉइंट टू नोट करेंगे आप लोग। दूसरी पॉइंट पे चर्चा अगर हम लोग करें तो दूसरी पॉइंट आप नोट करेंगे कि सत्रह सौ चौहत्तर में, कब बताइए, सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में एक हाई कोर्ट की स्थापना करी जाती है इसी सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। हमने आपको पहले ही बताया कि ये कंपनी अधिकार दे रही, कंपनी कानून बना रही है। कैसे संविधान डेवलप हो रहा है लास्ट तक समझ में आ जाएगा। सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में एक हाई कोर्ट की स्थापना की जाती है और इसके मुख्य न्यायाधीश चीफ जज बनाए जाते हैं सर एलिजाह इम्पे। इसको भी नोट करिएगा, जितनी चीजें बता रहे हैं हम आप इसे सीरियल से नोट करते रहिए। ये दो महत्वपूर्ण काम हुए सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में। उसके बाद क्या होता है, ये दो दो महत्वपूर्ण बात आप लोग याद करेंगे। देखिए बिल्कुल सिर्फ साठ वाइज चल रहे हैं, बहुत ज्यादा बढ़ने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आप लोग तीसरी पॉइंट नोट करेंगे। उसके बाद क्या होता है, सत्रह सौ तिहत्तर में क्या हुआ, बंगाल का गवर्नर गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग बनता है और उसके बाद मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसी को ऐड कर देता है। सत्रह सौ चौहत्तर में एक रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौहत्तर में एक हाई कोर्ट बनता है कलकत्ता में, उसके मुख्य न्यायाधीश सर एलिजाह इम्पे बनते हैं। इतनी बात आपको याद रखनी है। इसके अलावा इसमें केंद्रीय प्रशासन की भी नींव रखी जाती है, जैसे मतलब सत्ता का केंद्रीकरण किया जाता है। केंद्रीकरण का मतलब आप लोग देखे होंगे कि हमने आपको बताया कि बॉम्बे, बॉम्बे और उसके क्या नाम से, बॉम्बे और मद्रास को मिला दिया गया एक में ही। एक मिनट जस्ट आते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब हम लोग बात करेंगे, एक फोन आ गया था जरूरी से। दूसरे पे अब हम लोग आते हैं सत्रह सौ चौहत्तर, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। मेरे प्यारे दोस्तों नोट करेंगे सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। इसमें आपको दो चीजें और समझनी है। देखिए हमने आपको सत्रह सौ तिहत्तर में बातें कंफर्म करी, आते हैं सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। मेरे प्यारे, इसमें एक ही काम बहुत महत्वपूर्ण होता है कि इसमें देखिए ये क्या करते हैं, इतने चालाक थे ये लोग ना, वास्तव में जब आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग हंसी आएगी, इतने आराम आराम से, इतने आराम आराम से शिकंजा कसते हैं कि आप समझ नहीं पाएंगे। और भारतीय इतने मतलब इतने परिश्रम के बाद जब हम लोग मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ेंगे तो और बेहतर ढंग से समझ पाएंगे। होता ये है मेरे प्यारे दोस्तों, सत्रह सौ चौरासी में ये लोग क्या करते हैं, सत्रह सौ चौरासी में ये करते हैं कि दो, दो अलग गठन बना देते हैं। देखिए एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का, board of, board of director, board of director और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर का गठन कर देते हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोलर, इसको समझिए क्या मसला है। ये लोग क्या किए सत्रह सौ चौरासी के एक्ट में कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर एक पद बना दिए और एक संगठन बोर्ड ऑफ कंट्रोलर बना दिए। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का काम ये होता था कि ये कंपनी देखेगा, कंपनी का मतलब कंपनी में कैसे रिश्वत लेना है, कंपनी में कैसे सामान को बेचना है, उससे जो रेवेन्यू होगा उसको ब्रिटिश संसद में भेजना है, और एक बोर्ड ऑफ कंट्रोल को बना दें ये राजनीतिक क्रिया को देखेगा, कहाँ पे क्या करना है, कैसे कानून बनाना है, कैसे भारतीयों को प्रताड़ित करना, ये सारा ही काम बोर्ड ऑफ कंट्रोलर करता था। तो सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में आपको दो बातें याद, एक बात याद रखनी, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया। बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है। देखिए बिल्कुल शॉर्ट में चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं बता रहे हैं, एकदम पॉइंट के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रिवीजन करा रहे हैं आपका, बस आसानी से सुनते रहिए और लिखते रहिए। देखिए उसके बाद अब आते हैं सत्रह सौ सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। ये एक महत्वपूर्ण एक्ट है, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा, इसमें समझना बहुत कुछ नहीं है। जो हमने आपको बताया कि सत्रह सौ तिरासी के, सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन हुआ। सबसे महत्वपूर्ण एक पॉइंट इसी में आपको याद रख लेने कि सत्रह सौ तिहत्तर के चार्टर एक्ट के तहत उनके जो सदस्य होते थे ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के, उनके जो वेतन होते थे, जो भत्ते होते थे, वो भारतीय रेवेन्यू से दिए जाने लगे। सबसे महत्वपूर्ण बात एक ही आपको याद रखनी, सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्य थे, उनके जो पैसे थे, उनके जो मतलब वेतन थे, वो भारतीय राजस्व इंडिया इंडिया रेवेन्यू से दिए जाने लगे। अब भारत के राजस्व का मतलब जो पैसा वही मतलब कर और लेकर हम लोगों से वसूलते थे, उसमें से इन लोगों को वेतन भी देते थे। ये बात आपको नोट करनी है। सत्रह सौ तिहत्तर के बाद आप लोग आप लोग नोट करेंगे अब अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट। देखिए इसमें भी समझना बहुत महत्वपूर्ण चार्टर एक्ट है ये मेरे प्यारे दोस्तों। सत्रह सौ तिहत्तर के बाद, सत्रह सौ तिरानवे के बाद अठारह सौ तेरह में सबसे पहले ये लोग करते हैं कि कंपनी के अधिकार को बीस साल के लिए और बढ़ा देते हैं। जो कंपनी का एकाधिकार था, जो उसकी मोनोपोली थे, उसको एक्सटेंड कर देते हैं बीस साल और के लिए। और उसमें और जो मतलब इंग्लैंड की और कंपनियां थी उसको भी भारत में व्यापार आने के लिए अनुमति देते हैं। लेकिन चीन के साथ और चाय के जो पूर्वोत्तर क्षेत्र में चाय का व्यापार करते थे, इस पे ये लोग अपना एकाधिकार बनाए रखें, मतलब कि चीन और चाय के साथ सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी व्यापार कर सकती है और सबके लिए और सब लोग भी व्यापार कर सकते हैं। तो ईस्ट इंडिया का इस अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट में सबसे पहले आपको ये याद रखना है। और उसके बाद जो है हम्म ये नोट कर लिए। और उसके बाद अब इसके बाद अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के बाद आप लोगों को एक पॉइंट और नोट करनी है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को अठारह सौ तेरह में ही एक बात और याद रखनी है कि अठारह सौ तेरह में ये चीन के साथ और चाय के साथ एकाधिकार रखें, लेकिन अठारह सौ तेरह के तहत और लोगों के और क्षेत्र में व्यापार करने की एकाधिकार समाप्त कर दिए और उसी के साथ साथ ईसाई मिशनरियों को भारत में व्यापार करने की अनुमति दे दी। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों से सीधे पूछेगा कि किस अधिनियम, किस एक्ट के तहत ईसाई मिशनरियों को भारत में व्यापार करने का अधिकार दिया गया। आपका उत्तर 1813 होगा। ये आपको तीन चीजें याद, याद रखनी है कि 1813 में कि भारत के मतलब उसके ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार क्षेत्र को 20 साल के लिए बढ़ाया गया। दूसरी पॉइंट आपको याद रखनी है कि इसमें ईसाई, ईसाई मिशनरियों को भारत में आने का अधिकार दे दिया गया। उसके बाद हम लोग बात करते हैं अब 1833 पे आ जा, 1833 पे आ जाते हैं। 1833 मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि इसमें क्या हुआ कि इसमें जो बंगाल के पहले गवर्नर थे, बंगाल के गवर्नर से गवर्नर जनरल बने, जिसके लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स बने। अच्छा, आप लोग पहले नोट ही कर लीजिए एक साइड पे। सबसे पहले तीन पॉइंट आप लोग नोट कर लीजिए क्योंकि यहाँ से प्रश्न बन सकता है। सबसे पहले अगर आपसे पूछता है कि बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था, तो आपका उत्तर होगा बंगाल का गवर्नर जनरल कौन होगा, कौन था, तो आपका उत्तर होगा लॉर्ड, काहे का लॉर्ड बे, लॉर्ड और हटाइए सब, फिर सिर्फ वारेन हेस्टिंग्स, नहीं तो लिख ही लीजिए, आप लोग सोचेंगे कि ये क्या, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स। सबसे पहले अगर आपको पूछता है कि बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था, तो आपका उत्तर होगा लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स। अगर पूछता है कि भारत का गवर्नर जनरल कौन था, तो आपका उत्तर होगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जो 1833 से बनेगा, उसी की बात हम लोग अभी करेंगे। ये सब लोग इतने हरामी किस्म के आदमी थे, ससुरा अपने नाम के आगे लॉर्ड लगाते थे। लॉर्ड कहने लायक थे? लॉर्ड का मतलब क्या होता है? भगवान। ये सब भगवान थे हम लोगों के लिए। Lord William Bentinck, Lord William Bentinck मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपसे पूछता है कि भारत का गवर्नर जनरल कौन था, तो आपका लॉर्ड विलियम बेंटिंक होगा। अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि भारत का वायसराय कौन था, तो फिर यही लॉर्ड लगाएँगे, लॉर्ड को हटा ही दीजिए, लॉर्ड कैनिंग। अब कहना पड़ रहा है, क्या किया जा सकता है, कहने लायक थे नहीं लेकिन कहना पड़ रहा है, लॉर्ड कैनिंग। तो आपसे तीन प्रश्न बहुत बहुत बेहतरीन ढंग से पूछता है कि बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था, आपका उत्तर होगा लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स। पूछेगा भारत का गवर्नर जनरल कौन था, कौन था, आपका उत्तर होगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक। पूछेगा भारत का वायसराय कौन था, आपका उत्तर होगा लॉर्ड कैनिंग। ये तीन पॉइंट आप लोग नोट कर लीजिए एक साइड में। अब इसके बाद देखिए, इसी के तहत ये होता है, 1833 के तहत ही जो बंगाल का गवर्नर जनरल था, अब उसे भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा, और इसके तहत भारत का governor general Lord, Lord William Bentinck को बनाया गया। महत्वपूर्ण प्रश्न ये है कि भारत में एक दास प्रथा हुआ करती थी, इसी के तहत राजा राम मोहन राय के सहयोग से 1833 में इसे समाप्त कर दिया गया। प्रश्न पूछा गया था आपके entrance exam में ही कि दास प्रथा के अंत करने में कौन सा वायसराय था, तो आपका उत्तर होगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक। इसके अलावा 1833 में आपको बस यही दो चीज याद रखना है कि दास प्रथा का अंत होता है और भारत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनता है Lord Bentinck, Lord William Bentinck. उसके बाद अब आते हैं अठारह सौ तिरपन। अठारह सौ तिरपन में क्या खास बात है उसको समझिए। देखिए अठारह सौ तिरपन की खास बात क्या है उसको समझिए। देखिए अठारह सौ तिरपन में ये होता है कि ये लोग खुली प्रतियोगिता का आयोजन करते हैं, मतलब किसी भी सरकारी नौकरी के लिए, किसी भी ग्रुप सी की जॉब के लिए खुली प्रतियोगी परीक्षा कराते हैं।
और इसके लिए लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग बनाया जाता है। प्रश्न पूछा है, पूछेगा भी कि किसकी अध्यक्षता में एक विधि आयोग बनाया गया, तो आपको उत्तर होगा लॉर्ड मैकाले। ये कक्षा आठवीं में भी था। तो लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में, लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग बनाया जाता है और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, सभी नौकरियों के लिए खुली प्रतियोगी परीक्षा का आयोजन किया जाता है। इसके तहत आप लोग जाने होंगे कि भारी संख्या में भारतीय उसमें शामिल होते हैं। और फिर अठारह सौ सत्तावन की वही क्रांति होती है जिसमें एनफील्ड एनफील्ड राइफल की वजह से, जिसमें गाय और सुगर की चर्बी अलग-अलग धार्मिक, धार्मिक, धार्मिक लोगों को भड़काने के लिए किया गया था। और फिर वो समय आता है मेरे प्यारे दोस्तों अठारह सौ सत्तावन का। अब अठारह सौ सत्तावन में जब सिपाही विद्रोह होता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, तो अंग्रेज एक तरह से हड़बड़ा जाते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि कंपनी से हम लोगों को हाथ धोना पड़े, क्योंकि सारा इनकम और सारा रेवेन्यू यहाँ से लेते थे, हम लोगों का शोषण करते थे, अपना मजा मारते थे। अब ये लोग डरने लगे। डरने लगे तो क्या हुआ कि सत्रह अठारह सौ सत्तावन के बाद अठारह सौ अंठावन में ही इंग्लैंड ने क्या किया कि कंपनी से उसके अधिकार को छीन के सीधे अपने संसद के नियंत्रण में ले लिया। सबसे पहले आपको पूछेगा कि किस अधिनियम के तहत बंगाल के गवर्नर, बंगाल से फिर भारत का गवर्नर जनरल हुआ था। अब उसके बाद अठारह सौ अंठावन से होगा जब ये सत्ता ब्रिटिश क्राउन के हाथ में चली गई। अब अब देखिए बात को समझिए थोड़ा सा, सिर्फ रटना नहीं है, याद तो हो ही जाएगा। आपको समझना ये है कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर अठारह सौ तिरपन के एक्ट तक ये सारे जो कानून बन रहे थे ये कंपनी बना रही थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अब जितने भी हम लोग अधिनियम पढ़ेंगे वो भारत शासन अधिनियम के नाम से आएंगे और वो सारे ही कानून भारत ब्रिटिश की संसद से बनकर आएंगे। बात बिल्कुल क्लियर है। अब नोट करिएगा, अब तक ये, अब तक ये कंपनी के हाथ में था, अब ये ब्रिटिश क्राउन के हाथ से कानून बनेंगे। सबसे पहले आप लोग नोट करेंगे अठारह सौ अंठावन का भारत शासन अधिनियम। अब देखिए वही बात हुई कि अब ये जो सारे कानून बन के आ रहे हैं इंग्लैंड से बनकर आ गए आ रहे हैं। सबसे पहले पॉइंट नंबर वन इसमें नोट करेंगे कि इसके तहत ये हुआ कि जो बंगाल का गवर्नर जनरल पहले बना, उससे भारत का governor general Lord William Bentinck बना। इसके तहत क्या होगा कि अब उस भारत के गवर्नर जनरल को अब भारत के वायसराय का नाम दे दिया गया, भारत का वायसराय गवर्नर का नाम दे दिया गया और इसके तहत लॉर्ड कैनिंग बनते हैं आपके पहले वायसराय। प्रश्न अक्सर पूछेगा, हमेशा पूछता रहता है। सबसे पहला पॉइंट आपको ये नोट करना है। दूसरा पॉइंट आपको इसी में ये नोट करना है कि अब इसमें क्या करते हैं ये लोग कि एक राज्य सचिव का की मतलब एक नए पद का एक नई मंत्रिमंडल बनाते हैं और एक राज्य सचिव पद का नया पद बनाते हैं राज्य सचिव का। ये राज्य सचिव जो पद है मेरे प्यारे दोस्तों, ये सीधे ब्रिटिश मंत्रिमंडल के प्रति उत्तरदायी होता था, वहां से कानून बन के आते थे, यहाँ से ये इंप्लीमेंट करता था। तो अठारह सौ अंठावन में, अठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम में आपको सिर्फ दो पॉइंट यही याद रखना है। उसके बाद उसके बाद आगे बढ़ते हैं, बहुत क्विक रिवीजन हम लोग ले रहे हैं, बहुत सारी चीजें नहीं कवर कर पाएँगे अगर ऐसे चलेंगे तो। अब बात करते हैं 1861 की। 1861 के भारत शासन अधिनियम में आपको एक चीज ये याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग एक नाम सुने होंगे, अध्यादेश जारी करना। भारतीय संविधान में इस समय आर्टिकल 108 के तहत ये अधिकार सिर्फ राष्ट्रपति को प्रदान है और गवर्नर को प्रदान है कि अगर संसद सदन में नहीं है, मान लीजिए उसकी बैठक नहीं चल रही है और राष्ट्रपति को लग रहा है कि ऐसी जरूरत है, तो वो एक अपना कानून बनाकर खुद कानून बना सकता है। ये वास्तव में कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, देखिए अब कोरिलेट हो रहा है कि नहीं। अठारह सौ इकसठ में ब्रिटिश ने ही ये कानून बना दिया था कि जो गवर्नर, जो वायसराय है भारत का, वो अध्यादेश जारी कर सकता है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा कि सबसे पहले किस अधिनियम के तहत अध्यादेश लाने की मतलब ये स्वतंत्रता प्रदान की गई या कानून बनाया गया है, आपका उत्तर होगा अठारह सौ इकसठ का भारत शासन अधिनियम। मेरे प्यारे दोस्तों, आपके लिए जितना भी पसीना बहा रहा हूं, मैं एक बार शिद्दत से क्लास को पूरा लास्ट तक देखिएगा, नोट्स बनाइएगा। जिस दिन आपका एग्जाम होगा ना, सेंटर से बाहर निकलेंगे तो आप याद करेंगे क्या चीजें हमने बताई थी। आपको बस रिवीजन करना है, कैसे अटेम्प्ट करना है, ये सारी चीजें बाद में बताई जाएंगी, आप लोग बस पूरा ध्यान से देखते रहिए। तो अठारह सौ इकसठ में एक ही पॉइंट आप लोग याद रखना है। उसके बाद आप लोग, हम लोग सीधे आते हैं 1909 को। 1909 मेरे प्यारे दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण अधिनियम है, इसको मार्ले मिंटो अधिनियम भी कहते हैं। प्रश्न पूछता है कि किसको मार्ले मिंटो अधिनियम कहते हैं, तो 1909 के भारत शासन अधिनियम को मार्ले मिंटो अधिनियम कहते हैं। वास्तव में ये नाम क्यों पड़ा, देखिए एक लॉर्ड मार, एक लॉर्ड मार्ले थे और एक मिंटो थे, ये वहां के राज्य सचिव थे और ये जो मंत्रिमंडल के प्रति उसके उत्तरदायी थे। इसमें हुआ ये, सबसे पहली बात, इस 1909 को मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है, 1909 के भारत शासन अधिनियम को। सबसे पहला प्रश्न आपको ये तैयार हो गया। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात जो है मेरे प्यारे दोस्तों, देखिए अंग्रेज का रवैया क्या था, अंग्रेज क्या करते थे, हम लोगों को आपस में बांटते थे। आपस में बांटने का मतलब ये मान लीजिए एक ये एक एरिया है, एक एरिया है, यहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा हैं, यहाँ पे हिंदू ज़्यादा हैं, तो करेंगे क्या, यहाँ पे 1909 के ही तहत ये लोग ये किए कि पृथक निर्वाचन की बात कर दिए, मतलब मुस्लिम सिर्फ मुस्लिम को वोट देगा, हिंदू सिर्फ हिंदू को वोट देगा। और इसीलिए मेरे प्यारे दोस्तों कि यहाँ पे अगर मुस्लिम ज़्यादा है तो मुस्लिम का यहाँ का हेड होगा जो हिंदू के लिए नहीं करेगा, यहाँ पे हिंदू है तो हिंदू के लिए करेगा, मुस्लिम के लिए नहीं करेगा, आपस में लोग लड़ेंगे, हम लोग मजे करेंगे। इसी के तहत मेरे प्यारे दोस्तों यही लोग किए और शुरू से ही करते रहे हैं। 1909 में सांप्रदायिक निर्वाचन की, की मतलब कानून बना दिया जाता है। 1909 में मार्ले मिंटो के अधिनियम के तहत सांप्रदायिक निर्वाचन की का कानून बना दिया जाता है। आपसे प्रश्न इस तरह पूछता है कि भारत में किसी सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक कहा जाता है, आपका उत्तर होगा लॉर्ड मिंटो। मार्ले मत मारिएगा, लॉर्ड मार्ले नहीं, लॉर्ड मिंटो। तो 1909 के भारत शासन अधिनियम, जिसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहते हैं, आपको दो पॉइंट बेसिकली याद करनी है। सबसे पहली बात ये, इसके तहत सांप्रदायिक निर्वाचन दिया जाता है और उसके साथ ही साथ सांप्रदायिक निर्वाचन के साथ साथ इसे लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक कहा जाता है। इतनी पॉइंट नोट हो गई। अब आते हैं उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस की बात।
देखिए 1909 के बाद मेरे प्यारे दोस्तों बात करते हैं 1919 की। देखिए 1919 को भी 1919 के भारत शासन अधिनियम को मांटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम कहा जाता है। ये भी प्रश्न पूछता है कि इसको मांटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम कहा जाता है, तो उत्तर होगा 1919 को। इसमें क्या खास बात थी समझिए। ये क्या किए मेरे प्यारे दोस्तों कि ये शक्ति का विकेंद्रीकरण करना शुरू किए। जैसे आज के समय में आप लोग देखते हैं कि राज्य केंद्र में अपनी सरकार से संसद कहते हैं, राज्य में अपनी सरकार से विधानमंडल कहते हैं। वास्तव में इसकी जो नींव पड़ी है वो 1919 में पड़ी है। देखिए कैसे कोरिलेट हो रहा है नहीं भारतीय संविधान से, ये कैसे बढ़ रहा है। अठारह सौ इकसठ का अध्यादेश आज भी प्रेजेंट है 108 आर्टिकल में। और जैसे तब इन्होंने किया कि एक केंद्रीय विधानमंडल बनाया इन्होंने, एक केंद्रीय विधानमंडल, एक केंद्रीय विधानमंडल, केंद्रीय विधानमंडल बनाते हैं ये मेरे प्यारे दोस्तों, और एक राज्य, और एक राज्य जो, एक जो राज्य, राज्य स्तर पर बनाते हैं एक केंद्रीय विधानमंडल। मतलब मांटेगू चेम्सफोर्ड के तहत ये शक्ति का विकेंद्रीकरण होता है, एक केंद्रीय विधानमंडल बनाते हैं और एक राज्य विधानसभा बनाते हैं। ये चीज आपको याद रखनी है 1909 के, 1919 के मांटेगू चेम्सफोर्ड अधिनियम के तहत। देखिए इसके बाद हम लोग आते हैं, अब उसके बाद एक पॉइंट यहाँ से देखिए, इसमें देखिए प्रश्न कैसे पूछेगा। प्रश्न पूछेगा किस अधिनियम के तहत भारत में विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत हुई। उसके बाद से आपको ये मतलब इसके बाद आपका उत्तर होगा 1909 का, 1919 का मांटेगू चेम्सफोर्ड अधिनियम। अब हम लोग आते हैं 1935 का भारत शासन अधिनियम। देखिए एक क्रम में बढ़ रहे हैं। 1935 का भारत शासन अधिनियम इसलिए महत्वपूर्ण है कि इसमें बहुत सारे भारी परिवर्तन हुए, जिसे हम लोग मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, आर्टिकल मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जानते हैं। लगभग 200 अनुच्छेद आर्टिकल 19 मतलब 1935 के भारत शासन अधिनियम से या तो डायरेक्ट रूप से या उसमें कुछ संशोधन करके लिए गए हैं। 1935 के अधिनियम में बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारी चीजें पढ़ने को हैं, लेकिन हम कुछ महत्वपूर्ण चीजें बता रहे हैं। सबसे पहला काम ये लोग ये करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कि इसमें जो हम लोग न्यायालय पढ़े थे 1774 में कलकत्ता में हाई कोर्ट बना था, सर एलिजा इम्पे थे उसके, क्या थे, हाई कोर्ट के जज थे, उसका अधिकार और बढ़ा दिया गया। दूसरा काम ये करते हैं कि इसमें केंद्र और राज्य की शक्तियाँ को बांट देते हैं। इसमें तीन तरह की सूची जो आप लोग आज पढ़ते हैं, राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची, वास्तव में ये 1935 में ही आ गई थी। और उसमें केंद्र सूची मतलब जो केंद्र सरकार के पास होगी, राज्य सरकार के बीच होगी राज्य सूची, और समवर्ती सूची का मतलब जिसमें दोनों कानून बना सकते हैं। ये बात सब 1935 की है। देखिए यहाँ तक आते आते भारत के संवैधानिक विकास का जो स्वरूप है ये वास्तव में भारतीयों द्वारा नहीं चला, ये सारी ही काम ब्रिटिश संसद कर रही है। ब्रिटिश संसद अपने यहाँ कानून बना के भेज रही है। दिल्ली थोड़ा पानी देना। उसके बाद क्या होता है आगे की बात समझिए। देखिए यहाँ तक बात आ गई और उसके बाद का क्या परिवर्तन होता है, 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आता है। एक मिनट पानी पी लें।
देखिए यहाँ तक हुआ बात, अब देखिए क्या होता है। कैबिनेट मिशन आता है भारत मेरे प्यारे दोस्तों 1946 में। 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आता है, जिसके तहत भारत के संविधान को अपने बनाने की, मतलब खुद भारत का संविधान भारतीय लोग बनाएंगे, इसकी अनुमति मिल जाती है। यहाँ तक करने से पहले एक बार क्विक रिवीजन करेंगे फटाफट। आप लोग सुनिए, इधर आइए, हम्म, बंद करिए। एक तरफ से बोलेंगे, हम एक तरफ से बोलते जाएंगे, क्या क्या महत्वपूर्ण बातें आप बताएंगे। सबसे पहले सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट क्या हुआ? सबसे पहले सत्रह सौ चौहत्तर में एक हाई कोर्ट बना, मुख्य न्यायाधीश कौन बने? सर एलिजाह इम्पे। उसके बाद क्या हुआ? बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल कौन बना? लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स। उसके साथ बंबई और मद्रास की प्रेसिडेंसी को ऐड किया गया। सत्रह सौ चौरासी में क्या होता है? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट आता है, उसमें क्या होता है? उसमें दो, दो चीज होती है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ कंट्रोल का सेपरेट गठन किया जाता है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करता था? कंपनी देखता था। बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या करता था? वो आपका राजनीतिक कार्य देखता था, कहाँ से कैसे रेवेन्यू क्या करना है। सत्रह अठारह, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, एक्ट आता है। क्या होता है उसमें? उसके तहत मेरे प्यारे दोस्तों जो भारत, जो कंट्रोल ऑफ जनरल थे उनका वेतन जो था वो भारतीय राजस्व दिया जाने लगा सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के तहत। उसके बाद क्या होता है? अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह में फिर चार्टर एक्ट आता है। उसके तहत मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है कि भारत जो उसकी कंपनी थे उसके अधिकार को बीस साल के लिए बढ़ा देता है। इसी के तहत ईसाई मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति दी जाती है। उसके बाद क्या होता है? अठारह सौ तैंतीस का आता है चार्टर एक्ट। उसमें क्या होता है? उसमें ये होता है मेरे प्यारे दोस्तों कि उसमें एक दास प्रथा का अंत किया जाता है और बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगता है। कौन बनता है? लॉर्ड विलियम बेंटिंक करते बनते हैं। अठारह सौ तिरपन में क्या होता है कि भारत में जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं होंगी, जितनी भी नौकरी होंगी, उसके लिए खुद ही प्रतियोगी परीक्षा होगी। और उसके लिए मेरे प्यारे दोस्तों फिर क्या होगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होगी, सत्ता कंपनी से हट के जाएगी ब्रिटिश मंत्रिमंडल के पास। उसके बाद क्या होगा? अठारह सौ अट्ठावन का आएगा, उसमें भारत के गवर्नर जनरल को भारत का वायसराय कहा जाएगा। उसके बाद क्या होगा? अठारह सौ इकसठ आएगा, अठारह सौ इकसठ में अध्यादेश लाने की शक्ति दी जाएगी। उसके बाद क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों? उन्नीस सौ नौ का मार्ले मिंटो आएगा, जिसमें आपको सांप्रदायिक निर्वाचन की बात करेगा। उसके बाद उन्नीस सौ उन्नीस में मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड आएगा, जो सांप्रदायिक निर्वाचन को बढ़ाएगा और उसके साथ ही साथ विकेंद्रीकरण की बात करेगा, जिसमें आपके केंद्रीय मंत्रिमंडल और राज्य सचिव की बात करेगा। उसके बाद भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस आएगा, उन्नीस सौ पैंतीस के तहत ये न्यायालय का विस्तार किया जाएगा। उसके बाद राज्य सूची, समवर्ती सूची बनाई जाएगी। ये सारी चीजें भारत का संवैधानिक विकास अभी तक भारत नहीं कर रहा है, अभी तक ये सारी चीजें एक तरह से ब्रिटिश मंत्रिमंडल कर रही है। अब मौका मिला भारत को अपना संविधान बनाने का। देखिए कैबिनेट मिशन 1946 में भारत आता है। कैबिनेट मिशन 1946 में जब भारत आता है तो भारत को यह मौका मिलता है कि वो अपना संविधान खुद निर्माण करें। अब सबसे ज्यादा प्रश्न यहाँ से आएंगे। अब तक जितनी चीजें हमने आपको बताई इससे बहुत पर्याप्त संभावना है कि अधिकतम एक या दो प्रश्न बनेंगे, लेकिन इसके बाद से जो चीजें हम बताने जा रहे हैं यहाँ से लगभग पांच प्रश्न बनेंगे। कैसे बनेंगे, कहाँ से बनेंगे, कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे, सारी चीजें पे विस्तृत चर्चा कर रहे होंगे मेरे प्यारे दोस्तों, बने रहिएगा, आगे देखते हैं।
देखिए क्या होता है कि 1946 में कैबिनेट मिशन भारत आता है और इसी के तहत भारत का संविधान भारतीय लोग बनाएँगे, ये अनुमति ब्रिटिश संसद दे देती है। अब समस्या ये है कि संविधान सभा बनाई कैसी जाए। अब संविधान सभा का गठन होता है और संविधान सभा के गठन में मेरे प्यारे दोस्तों सबसे पहले तीन सौ नवासी मेंबर चुने जाते हैं। सात तीन सौ नवासी मेंबर आते कैसे हैं मेरे प्यारे दोस्तों? तीन सौ नवासी मेंबर आते हैं दस लाख की जनसंख्या पर। दस लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य का चुनाव होता है, ऐसे चुनाव होता है, उसमें सबसे ज्यादा सीट कांग्रेस जीतती है और संविधान सभा का गठन होता है, तीन सौ नवासी मेंबर बनते हैं। आपसे प्रश्न पूछेगा कितनी जनसंख्या पे एक सदस्य आए थे संविधान सभा में, आपका उत्तर होगा कि सामान्यतः दस लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य आए थे। अब इसमें तीन सौ नवासी में कौन कौन थे ये भी समझिए। देखिए तीन सौ नवासी में से तो दो सौ बीस, दो सौ बानवे जो थे वो ब्रिटिश क्षेत्र से थे, इसमें से चार चीफ कमिश्नरी से थे और तिरानवे जो मेंबर थे वो देसी रियासतों से थे। तिरानवे देसी रियासतों से, पसीना टपक गया दोस्तों। उसके बाद देखिए क्या है, ये सारी चीजें थी। अब इस तीन सौ नवासी मेंबर में ये सारी चीजें बनी, दस लाख की जनसंख्या पे एक का चुनाव हुआ, तीन सौ नवासी मेंबर थे, दो सौ बानवे ब्रिटिश प्रांत से, चार चीफ कमिश्नर से और तिरानवे कहाँ से बताइए, देसी रियासतों से। प्रश्न पूछता है कि संविधान सभा में कितने एससी थे, किसने एससी मतलब अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति कितनी थी, आपका उत्तर होगा तैंतीस। मेरे प्यारे दोस्तों संविधान सभा में तैंतीस लोग ऐसे थे जो एससी थे। प्रश्न पूछेगा कि आपकी संविधान सभा में कितनी महिलाएँ थी, आपका उत्तर होगा पंद्रह, जिसमें सरोजिनी नायडू, सुचेता कृपलानी जैसे लोग थे, तो पंद्रह महिला थी और तैंतीस एससी थी। ये एडिशनल बात थी, आप लोग को याद रखना है, पूछ सकता है। देखिए होता क्या है कि ये तीन सौ नवासी सदस्य बने, दो सौ बानवे यहाँ से आए, तिरानवे यहाँ से आए, चार चीफ कमिश्नरी से आए, दस लाख की जनसंख्या पे एक का चुनाव हुआ। उसके बाद देखिए क्या होता है। अब उसके बाद मेरे प्यारे दोस्तों ये होगा कि अब संविधान सभा का गठन हो गया। अभी भी देखिए सेपरेशन नहीं हुआ है, अभी सेपरेशन नहीं हुआ, अभी संख्या तीन सौ नवासी है। बात को बहुत ध्यान से समझिए, या बहुत टेक्निकल इतना आसान नहीं समझना। बात होती ये है कि 9 दिसंबर को, सबसे पहले मेरे प्यारे दोस्तों 9 दिसंबर 1946 को, 9 दिसंबर को, 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में एक पुस्तकालय में सबसे पहले इसकी बैठक होती है, इसकी बैठक होती है। और उस समय जो सदस्य, जो मतलब इस संविधान सभा के सबसे बुजुर्ग जो सबसे बुजुर्ग सदस्य थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, इन्हें संविधान का अस्थायी अध्यक्ष बनाया जाता है। प्रश्न पूछेगा कि भारतीय संविधान सभा की सब अस्थायी अध्यक्ष कौन था, आपका उत्तर होगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। प्रश्न पूछेगा कि भारतीय संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था, आपका उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। वो कैसे होगा समझिए। देखिए 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में बैठक होती है जिसकी अध्यक्षता डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा करते हैं। बात ये होती है मेरे प्यारे दोस्तों, इस संविधान सभा की मुस्लिम लीग पूर्णतः विरोध कर देती है कि भाई हमें ये नहीं मंजूर है, हमें पाकिस्तान अलग से चाहिए। अब समस्या बढ़ती है, समस्या ये बढ़ती है कि 9 दिसंबर को ये तो अपना मतलब मांग कर लेगी पाकिस्तान की, और उसी समय के बाद ये होता है, अगर आप लोग मैप देखें, पहले समझे मैप को, देखिए ये, ये हम बना रहे हैं भारत को, देखिए बात को समझिए क्या था। देखिए ये यहाँ पे एक क्षेत्र हुआ करता था मेरे प्यारे दोस्तों बंगाल, जो आज भी पश्चिम बंगाल के नाम से है। पहले ये बंगाल जो इतना नहीं था, ये पूरा ही क्षेत्र बंगाल का हुआ करता था। लेकिन जब 1947 में बंटवारा होता है भारत और पाकिस्तान का, तो ये बंगाल का आधा भाग, बंगाल का आधा भाग कट के चला जाता है पाकिस्तान में। देखिए जब पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस में बना था तो एक तो पाकिस्तान यहाँ पे है, लेकिन ये सारा जो आज आप बांग्लादेश के नाम से जानते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 1971 तक ये पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था। तो जब उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका विभाजन होता है तो पहले <clears throat> जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे उनका चुनाव यही बंगाल से हुआ था। अब ये क्षेत्र पाकिस्तान में चला गया और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में होना कितना जरूरी था इसकी अहमियत हम और आप जानते हैं। होता कि ये है कि जब ये क्षेत्र चला गया बंगाल, ये जब ये क्षेत्र चला गया बांग्लादेश में, तो फिर से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का चयन संविधान सभा में बंगाल से होता है, वहां से मुंबई से होता है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा कि संविधान सभा में बंगाल उसका भीमराव अंबेडकर का चुनाव कहाँ से हुआ था, आपका उत्तर होगा पश्चिम बंगाल से। दोबारा कहाँ गए, मुंबई के बने। प्रश्न जैसे पूछेगा भाषा के हिसाब से उत्तर दीजिएगा। ये बात आप लोग समझ गए कि कैसे बंटवारा होता है और ये उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश बन जाता है इंदिरा गांधी की सरकार में। अब बात को समझिए, 9 दिसंबर को मेरे प्यारे दोस्तों संविधान की पहली बैठक होती है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा इसके अध्यक्ष बनते हैं, जो बुजुर्ग सदस्य होते हैं। जैसे होता है ना, जैसे मतलब गांव में कोई बैठक हो रही है तो लोग कहते हैं सबसे बुजुर्ग है, इन्हें को ये मौका दे दिया जाए। फिर उसके बाद इसी के जस्ट दो दिन बाद, जस्ट दो दिन बाद मेरे प्यारे दोस्तों 11 दिसंबर 1946 को ही संविधान सभा की फिर बैठक होती है और इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का संविधान का वास्तविक या स्थायी अध्यक्ष बना दिया जाता है। तो आपसे प्रश्न पूछेगा कि सबसे बुजुर्ग सदस्य या या अस्थायी अध्यक्ष, तो आपका उत्तर होगा डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। आपसे पूछेगा भारतीय संविधान की स्थायी अध्यक्ष, आपका उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब देखिए यहाँ तक की बात, फिर दो दिन बाद तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर 1946 को ये होता है कि तेरह दिसंबर 1946 को ये होता है मेरे प्यारे दोस्तों कि नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक उद्देश्य प्रस्ताव आता है और वहां से संविधान बनने की औपचारिक शुरुआत होती है। संविधान सभा में जो है तेरह दिसंबर 1946 को नेहरू जो उद्देश्य प्रस्ताव लाते हैं और उद्देश्य प्रस्ताव जो आगे चलकर, यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चल के प्रस्तावना बनेगी। तो 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव कौन लाता है, आपसे प्रश्न पूछेगा उद्देश्य प्रस्ताव कौन लाया था, आपका उत्तर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। तीन प्रश्न बनेंगे सेपरेटली, निश्चित रूप से एक प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा, या तो पूछेगा कि सबसे बुजुर्ग सदस्य या अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, आपका उत्तर होगा, पता ही हो गया होगा। सबसे पहले ये होगा कि बुजुर्ग या अस्थायी अध्यक्ष, फिर स्थायी अध्यक्ष, फिर उद्देश्य प्रस्ताव कब और किसने लाया, ये तीनों डेट आपको बिल्कुल जबान पे याद होनी चाहिए। अब उसके बाद हम लोग आते हैं इसके आगे की बात। देखिए कैसे क्या होता है, एकदम सीक्वेंस में समझिएगा, नहीं तो फिर फंसिएगा वही।
अब उसके बाद ये जो आया 13 दिसंबर 1946 को, 13 दिसंबर 1946 को जी ये जो ये आता है उद्देश्य प्रस्ताव, इसको मेरे प्यारे दोस्तों 22 जनवरी, 22 जनवरी 1947 को स्वीकार किया जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों राजस्थान में एक रीट का एग्जाम हुआ जल्दी, उसमें ये प्रश्न पूछा था कि जो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ग्यारह दिसंबर, तेरह दिसंबर को अपना उद्देश्य प्रस्ताव लाया, उसको स्वीकार कब किया गया? उसको स्वीकार मेरे प्यारे दोस्तों 22 जनवरी 1947 को किया गया। अब यहां से देखिए संविधान बनना चालू हो रहा है। अब संविधान बनने के लिए जरूरी ये था कि अलग-अलग समिति बनाई जाए और उस समिति के एक अध्यक्ष को बनाया जाए जो उस समिति के मतलब उसके सारे कार्यभार को देखे। इस समिति से एक प्रश्न आना आपके परीक्षा में 100% तय है। देखिए मैं लिख नहीं पा रहा हूं, लिखूंगा बहुत टाइम लगेगा, मैं बोल रहा हूं, आप धीरे-धीरे लिखते जाइएगा। देखिए सबसे पहले क्या है, आपको कैसे याद करना ये चीज मैं बता सकता हूं, लेकिन लिखूंगा तो बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि मेरी ये आदत नहीं है कि मैं पहले ब्लैक बोर्ड पे लिख लूं और आके बोलता चलूं, बोल का मतलब बोल दूं लिख के, ये मेरा काम नहीं है। मैंने मार्कर पकड़ा है, जो मुझे आता है उतना बताऊंगा, जो दिमाग में है, जो बिल्कुल एक्यूरेट है, जो आना तय है, वही चीजें बता रहा हूँ। देखिए सबसे पहले बात आपको क्या पूछेगा, सबसे पहले आपको पूछेगा संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे। देखिए आप लोग मेरे प्यारे दोस्तों, हमने आपको बताया कि अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो सम, जो संविधान की सभा थी उसका संचालन कौन करेगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपसे प्रश्न पूछेगा कि संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो आपका उत्तर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। एकदम नोट करिए इसको, सोचिए मत कुछ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लिखते चलिए, राइटिंग में मत जाइए क्योंकि बहुत जल्दी फिनिश करना है, रिवीजन बहुत काफी मतलब सिलेबस काफी ज्यादा है। आपसे पूछेगा संचालन समिति के बाद आपके पूछेगा संघीय समिति का। देखिए जब संघीय समिति की बात आए या संघ की बात आए तो आपको 100% किसको चूज करना है, पंडित जवाहरलाल नेहरू को, पीटी नेहरू आपका उत्तर होगा। आपसे प्रश्न पूछेगा इसके बाद संचालन समिति, संघीय समिति आपसे पूछेगा झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, या राष्ट्रीय ध्वज के झंडा समिति के भी अध्यक्ष मेरे प्यारे दोस्तों कौन थे बताइए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये दोनों चीज आप नोट नोट करिए, संचालन समिति और झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपसे सबसे महत्वपूर्ण समिति जो है वह प्रारूप समिति। प्रारूप समिति बहुत महत्वपूर्ण है, यहां से प्रश्न आना लगभग तय है मेरे प्यारे दोस्तों। प्रारूप समिति के अध्यक्ष मेरे प्यारे दोस्तों कौन थे बताइए, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor B R Ambedkar, doctor B R Ambedkar, note करिए, ये हो गया। और उसके बाद आप लोग एक पॉइंट और नोट करेंगे, हम्म, प्रांतीय समिति, एक पॉइंट और नोट करिए, प्रांतीय समिति। देखिए प्रांतीय समिति का मतलब ये है कि इसके अध्यक्ष कौन थे बताइए, इसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल।
नोट करिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके अध्यक्ष थे। अब आपको कैसे याद रखना, देखिए संचालन समिति संचालन कर रहे थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संघ की बात आएगी पंडित जवाहरलाल नेहरू, झंडा समिति की बात आएगी <coughs> डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। प्रांतीय समिति का जो देखिए आप लोग सरदार वल्लभ भाई पटेल को आगे भी पढ़ेंगे कि भारत में जितनी रियासतें थी ना उसको भारत में विलय कराने का काम डॉक्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल ही कराए थे, चाहे वो हैदराबाद की हो, चाहे जूनागढ़ की हो, चाहे जम्मू कश्मीर की रही हो, तीनों को भारत में विलय कराने का काम डॉक्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल ही कराए थे। अब सरदार वल्लभ भाई पटेल आपको उसी प्रांतीय व्यवस्था के नाम पे इसको अध्यक्ष उन्हीं को बनाया गया था और इसी के लिए वो तीनों तीनों मतलब जो देसी रियासतें थे उसको भारत में मिलाया था। आपको आराम से याद हो गया होगा संघ किसके है, पीटी नेहरू के हाथ में, संचालन कौन करेगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपके उसके बाद क्या नाम है, प्रारूप समिति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, प्रांतीय समिति के बाद डॉक्टर क्या नाम है ये सरदार वल्लभ भाई पटेल। इतनी पॉइंट आपको आपको नोट हो गई। चलिए अब आगे देखिए क्या होता है। अब आगे आपको ये ध्यान रखना है मेरे प्यारे दोस्तों, होता ये है कि इसके बाद की जो कड़ी है आगे चलने में, अब भारतीय संविधान बनने की प्रक्रिया शुरुआत हो गई। देखिए पाकिस्तान का बंटवारा भी हो गया है, अब 14 अगस्त को पाकिस्तान का बंटवारा होकर पाकिस्तान भी अलग देश बन गया है। अब भारत में संविधान बनने की औपचारिक शुरुआत होती है। अब देखिए संविधान बनने का क्या-क्या मसला होता है, कैसे बनता है। देखिए सबसे पहले आपसे पूछेगा संविधान बनने में कितना समय लगा, आपका उत्तर होगा दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। आपसे पूछेगा कि संविधान में कितने दिन बहस हुई, तो टोटल 114 दिन संविधान में बहस हुई, 114 दिन वहां पे मतलब किसी मुद्दे पर चर्चा की गई। आपसे पूछेगा कि संविधान बनने में कितना पैसा खर्च हुआ, आपका उत्तर होगा चौसठ लाख, लगभग चौसठ लाख, लगभग चौसठ लाख। आपसे पूछेगा कि संविधान सभा में कितनी महिलाएं थी, उत्तर होगा पंद्रह। और उसके बाद ये इतना दिन लगने के बाद एक सौ चौदह दिन बहस होती है, चौसठ लाख रुपए खर्च होता है, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन होती है। ये सब करते करते समय आ जाता है किसका बताइए, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अब देखिए यहाँ पे क्या बात है, कैसे होता है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मेरे प्यारे दोस्तों ये, ये जो डेट है ना, ये आपको अक्सर कंफ्यूज करती है। बात को समझिए मसला क्या है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बन के तैयार हो गया, और जब संविधान बन के तैयार हुआ तो उसमें क्या क्या था, देखिए तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, तीन सौ पंचानवे आर्टिकल थे, बाईस भाग थे। कितने भाग थे बताइए, बाईस भाग। अनुसूचियां कितनी थी, आठ। वहीं पे अगर पूछेगा आपसे प्रश्न पूछेगा कि जब संविधान बना था तो कितने अनुच्छेद थे, आपका उत्तर होगा तीन सौ पंचानवे। कितने भाग थे, उत्तर होगा बाईस। पूछेगा कितनी अनुसूचियां थी, आपका उत्तर होगा आठ। अगर वर्तमान में पूछता है तो वर्तमान में भी अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे ही है। देखिए समझिएगा बात क्या हो, वैसे अगर देखा जाए तो इस समय अनुच्छेद की संख्या लगभग साढ़े चार सौ है। वो कैसे है, वो जैसे मान लीजिए आर्टिकल दो है तो दो में सब पार्ट करके जोड़ा गया, दो का एक, दो का दो, संविधान संशोधन करके जोड़ा गया है। लेकिन वास्तव में जो मूल संविधान की संख्या है आज भी तीन सौ पंचानवे है। अगर आपसे पूछेगा कि मूल संविधान की संख्या कितनी है, उत्तर होगा तीन सौ पंचानवे। पूछेगा कुल कितना है तो चार सौ पचास के आसपास जो ऑप्शन होगा उसे टिक कर दीजिएगा।
पूछेगा भाग कितना है तो भाग आज भी 22 है। पूछेगा अनुसूचियाँ कितनी हैं इस समय वर्तमान में पूछेगा तो उत्तर आपका 12 होगा, इसमें कोई चोचलेबाजी नहीं है। संविधान में कितनी थी? आठ, वर्तमान में कितनी है? बारह। ये बात हो गई, तीन पॉइंट इसको बिल्कुल नोट कर लीजिएगा। आगे चलिए, आगे देखिए क्या होता है। आगे ये होता है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही मेरे प्यारे दोस्तों भारतीय संविधान को अंगीकृत किया जाता है, मतलब इसको अपना लिया जाता है और इसी दिन कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल मतलब लागू भी कर दिए जाते हैं। अब देखिए प्रश्न कैसे पूछ देगा आपसे। अगर प्रश्न पूछता है कि संविधान लागू कब किया गया तो आपका उत्तर होगा 26 जनवरी 1950। आपको पूछेगा संविधान को अंगीकृत कब किया गया, आपका उत्तर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। कंफ्यूज मत होइएगा, मैं फिर कह रहा हूँ कि अगर आप भारतीय संविधान की प्रस्तावना पढ़ेंगे जिसमें लिखा है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभु संपन्न राज्य बनाने के लिए डॉट डॉट करके पढ़ेंगे, तो उसमें लिखा है कि संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर मीत मार्गशीर्ष मीत मार्गशीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2000 द्वारा संविधान सभा को आत्मार्पित अंगीकृत करते हैं। तो वही पूछेगा, ये भी ये चीज मेंशन करी गई है कहा प्रस्तावना में भी। प्रस्तावना अगर आप लोग पढ़िएगा तो नीचे देखिएगा, ये चीज अभी पढ़ लीजिएगा, अभी वीडियो देखने के बाद पढ़ लीजिएगा एक बार, देखिए ये चीज वहां पे मेंशन करी गई है कि नहीं। तो अगर आपसे पूछेगा कि संविधान को अंगीकृत कब किया गया था, उत्तर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। पूछेगा संविधान को लागू कब किया गया था, उत्तर होगा 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास। देखिए यहां तक हम लोग आ गए। अब मेरे प्यारे दोस्तों छब्बीस छब्बीस क्या नाम से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान क्या नाम से ये हो जाता है अंगीकृत। अब देखिए 24 जनवरी प्रश्न पूछेगा कि संविधान सभा की आखिरी बैठक कब हुई, आपका उत्तर होगा 24 जनवरी 1950। देखिए क्वेश्चन कैसे बन रहे हैं, सिर्फ समझने की बात है, कंफ्यूज होने की बात नहीं है। पूछेगा अंगीकृत कब किया गया, उत्तर होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। पूछेगा संविधान की लास्ट बैठक 24 जनवरी 1950। और इसी दिन मेरे प्यारे दोस्तों राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रगान, ये दोनों ही चीजों को इसी के दिन अपनाया गया है। आपसे पूछेगा राष्ट्रीय गीत कब अपनाई गई, उत्तर होगा 24 जनवरी 1950। पूछेगा राष्ट्रगान कब अपनाया गया, उत्तर होगा 24 जनवरी 1950। ये चीज भी आप लोग याद करेंगे, 24 जनवरी 1950 को इसकी आखिरी बैठक होती है। इसी दिन क्या नाम से राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रगान का मतलब अपना लेता है, आपको इसका ही पता होना चाहिए। राष्ट्रीय गीत कौन लिखा है, बंकिम चंद्र चटर्जी लिखे हैं। राष्ट्रगान कौन लिखा है, रविंद्रनाथ टैगोर लिखे हैं। ये चीज सबको पता होगी वैसे। तो अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद की कहानी समझिए। अब इसके बाद की कहानी ये है मेरे प्यारे दोस्तों कि 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान बनके तैयार हो गया और ये लागू भी हो गया। अब देखिए हमारा संविधान बन गया, कैसे बना आप लोग समझ गए। देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न हम पूछते हैं, आप लोग अगर पढ़े हैं, शिद्दत से क्लास लिए हैं तो आपको बताना होगा, अगर नहीं बता रहे हैं तो इसका मतलब आपने क्लास को सही से नहीं लिया है, आपको जरूरत है पढ़ने की। सबसे पहले प्रश्न पूछेंगे हम आपको, बताइए कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? उत्तर दीजिए, आप लोग अपने मन में दे दीजिए। हम बता रहे हैं डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा।
संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपका उत्तर होगा बी आर अंबेडकर, अगर है तो आप सही है। आपका उत्तर प्रश्न है कि संचालन समिति का अध्यक्ष कौन था? अगर आप डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को याद कर रहे हैं तो आप सही हैं। आपसे प्रश्न पूछेगा प्रांतीय समिति का अध्यक्ष कौन था? अगर आप डॉक्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल को सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही है। आपसे प्रश्न पूछेगा कि संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? अगर आप डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही है। ऐसे प्रश्न बनेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, इससे बाहर इससे कठिन प्रश्न नहीं बनने वाले। एक प्रश्न आप लोग अपने दिमाग में और बिठा लीजिए कहीं कि जो प्रारूप समिति थी ये वास्तव में बहुत महत्वपूर्ण समिति थी। इसमें सात सदस्य थे। सात सदस्य में आपको सदस्य का नाम याद नहीं रखना है, बस इतना याद रखना है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे और इसमें सात सदस्य कभी-कभी पूछ सकता है कि सदस्य कितने थे। आप एक पॉइंट और नोट कर लीजिए जो जो दिमाग में आ रही है हम बताते चल रहे हैं। अगर आपसे पूछेगा मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक के अध्यक्ष कौन थे तो आपका उत्तर सरदार वल्लभ भाई पटेल होगा। बस इतनी बात आपको याद रखनी है। तो हमें लगता है कि संविधान बनने की प्रक्रिया हमने आपको जिस ढंग से बताई है कि कैसे शुरुआत होती है सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध से, सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर के युद्ध में क्या होता है, कैसे सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर चीज़ें बढ़ती हैं और यहाँ तक आने के बाद जो बिल्कुल की पॉइंट थी हमने आपको उतार दिया है। तो अब हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया। जब संविधान बनकर तैयार हो गया मेरे प्यारे दोस्तों तो इसमें 22 भाग हैं, 22 भाग हैं, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं और 8 अनुसूची हैं। अब हमको इसी को पढ़ना है मेरे प्यारे दोस्तों। इसमें के महत्वपूर्ण टॉपिक जितना हमने आपको बताया, आज हमने इस चैप्टर से लगभग 5 से 7 क्वेश्चन आपको कवर कराए हैं। आपके एग्जाम में इस टॉपिक से 5 से 7 क्वेश्चन आएंगे। अब बढ़ते हैं आगे। देखिए आज हमारा उद्देश्य हिम्मत नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग एग्जाम इतने करीब हैं कि हमें कैसे भी करके दो लेक्चर में आप तक पूरी चीज़ें, पूरी इंफॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट टॉपिक पहुंचा देनी है। देखिए अब उसके बाद हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले भाग एक, महत्वपूर्ण चीजें जो है वही बताई जाएंगी, फर्जी चीजें नहीं बताऊंगा क्योंकि समय बहुत कम है। देखिए क्या है, देखिए सबसे पहले आपको पूछेगा आर्टिकल एक क्या है, अनुच्छेद एक। भाई अनुच्छेद एक तो पता ही ना चाहिए। जो भाग एक है ये आर्टिकल एक से लेकर चार तक है। देखिए क्या बात है आर्टिकल एक। आर्टिकल एक में कहा गया है कि भारत राज्यों का संघ होगा। आर्टिकल एक में क्या कहा गया है, भारत राज्यों का संघ होगा। आपसे प्रश्न पूछेगा कि भारत राज्यों का है एक, उत्तर देगा राज्यों का समूह है, राज्यों का संगठन है, राज्यों का एक समिति है, और एक प्रश्न होगा भारत राज्यों का एक संघ है। आपका उत्तर होगा India is the union of state, Bharat राज्यों का संघ है। पहला प्रश्न पहले आर्टिकल से बनेगा, हंड्रेड परसेंट बनेगा। तो आपका उत्तर हमेशा होगा भारत राज्यों का संघ है, इसके अलावा कुछ नहीं। रिकॉर्ड हो रहा है? हम्म? तो मेरे प्यारे दोस्तों हमने आपको बताया कि आर्टिकल एक में कहा गया है कि भारत राज्यों का संघ है। देखिए टाइम छियालीस मिनट हो गया।